दोस्तों जैसे ही आप अपना व्हाट्सएप नंबर इंटर करते हो, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो और यहाँ पे ओके पे क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलता है, कंटिन्यू और वेरीफाई विथ एसएमएस। तो जब आप वेरीफाई विथ एसएमएस पे क्लिक करते हो तो आपके नंबर पे ओटीपी आता ही नहीं है। देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे भी वही प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है कि मेरे इस नंबर पे WhatsApp का ओटीपी आ ही नहीं रहा है और आपके साथ भी यही प्रॉब्लम हो रहा होगा। आज मेरे पास तीन दोस्त मेरे नजदीक के आए और उनका भी यही प्रॉब्लम था, लेकिन मैंने उनको उनके प्रॉब्लम को सॉल्व करके और उनको पुनः भेजा। तो दोस्तों उनको तो मैंने खुशी-खुशी विदा कर दिया, लेकिन अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो आपका भी नंबर पे ओटीपी वेरिफिकेशन हो जाएगा, आपके भी नंबर पे ओटीपी आएगा और नहीं भी आएगा तो मैं आपको दूसरा उपाय बताऊंगा। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हो तो जल्दी से लाइक कर देना, चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं, तो वीडियो पे बने रहिएगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहला काम करना क्या है, अगर आपके व्हाट्सएप पे ओटीपी नहीं आ रहा है तो अपने व्हाट्सएप को क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद सबसे पहला काम अपने व्हाट्सएप के ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है, आई बटन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप सभी को क्लियर डाटा के ऊपर क्लिक करना है। तो क्लियर कैचे करना है, ओके करना है और क्लियर ऑल डेटा कर देना है। तो इतना करने के बाद आपको अपना फिर से व्हाट्सएप नंबर एंटर करना है। तो यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कीजिए, एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे मैंने अपना नंबर एंटर कर दिया, नेक्स्ट के ऊपर मैंने क्लिक किया और यहाँ पे यस के ऊपर मैंने क्लिक किया तो फिर से मुझे वही ऑप्शन आ रहा है। तो अगर आपके नंबर पे सिम लगा हुआ है तो कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करिए। तो जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कीजिएगा, अलाउ के ऊपर क्लिक कीजिए, फिर से अलाउ कीजिए और अब आपके नंबर पे कॉल का रिक्वेस्ट व्हाट्सएप भेजेगा और यहां पे आपके नंबर पे कॉल आएगा और कॉल आने के बाद आपका जो व्हाट्सएप है वो पूरा वेरीफाइड हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने व्हाट्सएप के अंदर ये जो OTP not coming वाला प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं कॉल करवाकर। इतना करने के बाद भी इनका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हुआ था। इतना करने के बाद भी इनका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हुआ था और इनके नंबर पे ओटीपी नहीं आया, ना ही इनके नंबर पे कोई कॉल आया। कॉल के लिए रिक्वेस्ट भेज रहे थे तो एक घंटे दो घंटे ऐसा करके बोल रहा था और ये बोल रहे थे कि मैं पिछले 24 घंटे से ऐसे ही परेशान हूं। लेकिन मैंने क्या किया, अगला मैंने अपना स्टेप लगाया। अगला स्टेप आप क्या कर सकते हैं कि आप अपने व्हाट्सएप को क्लोज कीजिए और अपने फोन को स्विच ऑफ करके ऑन कीजिए। तो अपने पावर बटन को दबाइए, यहां पे आपको एक ऑप्शन रहेगा रिब्यूट का, तो रिब्यूट पे क्लिक कीजिए और यहां पे अपने फोन को स्विच ऑफ करके ऑन कीजिए। और यही काम मैंने उनसे करवाया। इतना करवाने के बाद सबसे पहला काम मैंने एक और क्या करवाया कि मैंने बोला कि आप इस नंबर पे मैसेज भेजो। उन्होंने मैसेज भेजा, उन्होंने मैसेज जो भेजा वो मुझे प्राप्त भी हो गया उनके नंबर पे। तो मैं कंफर्म हो गया कि इनके फ़ोन के अंदर मोबाइल का रिचार्ज है और इनके नंबर पे मैसेज भी आ रहा है। तो अब मैंने अपना जो जुगाड़ है वो फिर से लगाया। तो आपको भी अपने नंबर पे किसी दूसरे फ़ोन से पहले चेक करवा लेना है कि आपके फ़ोन पर कोई मैसेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है तो आपका फ़ोन का रिचार्ज खत्म हो चुका है, इसके वजह से आपके फ़ोन पे व्हाट्सएप का ओटीपी नहीं आ रहा है। और अगर आप सभी अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके और ऑन करोगे तो ये आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। और जैसे ही आप इतना करोगे और आपके नंबर पे ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी नहीं आता है तो कॉल वेरिफिकेशन वाला प्रॉब्लम से सॉल्व कर सकते हैं। ये आपका फाइनल स्टेप है। मोबाइल स्विच ऑफ करके जैसे ही आप ऑन करोगे तो आपको अपने व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल करना है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, मैं फिर से पुनः दोहरा रहा हूं, जैसे ही आप अपने फोन को स्विच ऑफ करोगे और ऑन करोगे तो आप अपने व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल करो। ये देखिए मैंने यहाँ पे अनइंस्टॉल कर दिया। अब आप अपने फोन के अंदर गूगल प्ले स्टोर ओपन करो। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप अपना व्हाट्सअप सर्च करो। सर्च करने के बाद इसको इंस्टॉल कर लो। तो देखिए दोस्तों, मैंने अपने फ़ोन के अंदर व्हाट्सअप वापस से इंस्टॉल कर लिया है। अब आपको अपने व्हाट्सअप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो पुनः व्हाट्सअप ओपन करने के बाद जो आपका व्हाट्सअप का नंबर है उसको इंटर करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, यस के ऊपर क्लिक करना है। और अब यहाँ पे आप सभी को वही वाला ऑप्शन आएगा जो पहले भी आया था। यहाँ पे आपको कहेगा कि आपके नंबर पे हम कॉल करेंगे और या तो आप ओटीपी के माध्यम से वेरीफाई कर लीजिए। तो यहाँ पे हम कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे क्लिक करना है, फिर से अलाउ करना है और ये आपके नंबर पे कॉल का रिक्वेस्ट आएगा और आपका जो नंबर पे है वो कॉल आ जाएगा और जैसे ही कॉल आएगा वो ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। तो देखिए मेरे नंबर पे कॉल आया और मेरा जो व्हाट्सअप है वो वेरीफाइड हो चुका है। अब मेरे नंबर पे टू स्टेप वेरिफिकेशन लगा हुआ था तो वो यहाँ पे हम एंटर कर लेते हैं। जैसे ही मैंने टू स्टेप वेरिफिकेशन एंटर कर लिया, अब मेरा जो नंबर है वो पूरा तरीके से वेरीफाइड हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आपके नंबर पे ओटीपी नहीं आ रहा है तो कॉल के माध्यम से भी आप अपने व्हाट्सएप को वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं, अलाउ के ऊपर क्लिक करते हैं और ये हमारे नंबर पे अब बैकअप चेक कर रहा है। तो यहाँ पे अगर मेरे नंबर पे बैकअप होगा तो यहाँ पे हम रीस्टोर कर लेते हैं। और ये इस तरीके से अगर आपके फ़ोन के अंदर ओटीपी not coming का प्रॉब्लम है उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप सभी इस माध्यम से अपने फ़ोन के अंदर, अपने व्हाट्सएप के अंदर जो OTP not coming का प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और ओके पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे फिर नेक्स्ट करते हैं और ये देखिए यहाँ पे हमारा जो व्हाट्सअप है वो अब फाइनली टच में आ चुका है और हमने अपने नंबर पे ओटीपी वेरीफाई करके अपने व्हाट्सएप को पुनः चालू कर लिया। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप सभी इस वीडियो के माध्यम से अच्छे से सीख चुके होंगे कि अगर आपके नंबर पे ओटीपी नहीं आ रहा है तो आप कैसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम सॉल्व करके और ओटीपी पुनः प्राप्त करके या फिर कॉल के माध्यम से अपने नंबर को वापस चालू कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को ऑन नहीं किए होंगे तो उसे भी ऑन कर लीजिएगा। धन्यवाद।